नमस्कार दोस्तों, मैं तरुण और मैं स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel Tarun trakin tech में। तो इस वीडियो में आज हम देखेंगे कि लर्निंग का टेस्ट देने के बाद जो हमारा Learning Licence इशू होता है उसे हम किस प्रकार से ऑनलाइन डाउनलोड करेंगे। इसका जो प्रोसेस में कुछ चेंज आए हैं, नया जो प्रोसेस है तो आज के इस वीडियो में आप जान पाएंगे। तो आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को लाइव डाउनलोड करके दिखाएंगे। तो वीडियो शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले जो है आपको इस साइट पे आ जाना है और इस साइट का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे देंगे और आप डायरेक्ट इस साइट पे आ सकेंगे। तो स्क्रॉल करके थोड़ा नीचे आना है। यहाँ आपको एक मिल जाता है option driver learner licence, more के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ आपको स्टेट सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलता है। यहाँ जो है सारा स्टेट आपको मिल जाता है, तो आपका जो भी स्टेट हो वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर ले और इसके बाद इस पेज को जो है स्किप कर देना है। और यहाँ आपको एक ऑप्शन मिल जाता है Learner Licence. इस पे आने के बाद यहाँ एक आपको ऑप्शन मिल जाता है प्रिंट Learner Licence फॉर्म थ्री, इस पे आपको क्लिक करना है। और इसके बाद यहाँ आपको एक प्रोसीड का ऑप्शन मिल जाता है, click here to set browser setting view digital sign document, इस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ आपको तीन ऑप्शन मिल जाता है, एक एप्लीकेशन नंबर, दूसरा Learning Licence नंबर और तीसरा जो है मोबाइल नंबर। तो आपके पास जो भी है एप्लीकेशन नंबर, लाइसेंस नंबर या मोबाइल नंबर, तो अभी जो हम डाउनलोड करने जा रहे हैं वो मोबाइल नंबर से ही डाउनलोड कर लेंगे क्योंकि ये आसान है। तो हम इस मोबाइल नंबर पे क्लिक करेंगे और यहाँ मोबाइल नंबर टाइप करेंगे, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करेंगे। सबसे पहले यहाँ ईयर सेलेक्ट कर लेना है और इसके बाद मंथ और इसके बाद डेट, और यहाँ आपको कैप्चा टाइप करना है, कैपिटल में है कैपिटल में, स्मॉल में है स्मॉल में, और इसके बाद सबमिट पर क्लिक करना है। तो आप देख पा रहे हैं इस नंबर पे जो है एक ओटीपी भेजा गया है, उस ओटीपी को यहाँ इंटर करना है और उसके बाद सबमिट पर क्लिक करना है। तो हम पहले ओटीपी ले लेते हैं। तो ओटीपी इंटर कर दिए हैं, उसके बाद सबमिट पर क्लिक करना है। तो आप देख पा रहे हैं कि Learner Licence जो है वो कम्प्लीटली डाउनलोड हो चुका है। यहाँ आपका लाइसेंस नंबर दिखता है और यहाँ पे नेम, यहाँ पे फादर्स नेम, यहाँ डेट ऑफ बर्थ और यहाँ ब्लड ग्रुप और यहाँ पे आपका फुल एड्रेस और यहाँ जो है इसका वैलिडिटी दिख, दिख जाता है। तो फ्रेंड्स, जानकारी कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और यदि वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करें। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।